अगे बानी दा नाम है तो अडे चो जेडे प्यारे आप दर्शन कर दे ने श्री गुरु ग्रांट सहथ जिदि मारा सचे पाथशा जिदे पावन Newman सुरूप दे उजान दे ने के श्री गुरु ग्रांट सहथ जिदि बानी दी प्रारंपता विच शुरुआत विच दो तत्करेने इंडेक्स हर मैगजीन बुक गरंथ दे अगे एक इंडेक्स सुन्दाए कि किन्ने पेज दे उपर केड़ी चीज अंकित है खवा ही रूँ ते शीरी गुरु ग्रणथ सहिव जी दी महराज सचे पाध्षाजी दे पावन सुरूप विच शुरुआत विच दो तत्करेने इंडेक्स ने इकदा नाम है टत्करा रागांगा उस विच दस्या है कि केड़ा राग किन्ने आंगतों शुरु होनदा आए जिमें शीरी गुर चार टाइटल ने, चार बाणियां दे नाम ने, सरलेख ने, जाप, सोधर, सोपुर्ख, सोहिला शिरी गुरु गुरंद सहीब जी महराजी दे पावन अंक एक तो लेके अंक तेरां तक ये चार बाणियां, चार सरलेख ने, अंक चौदां तो राग शुरू उन्देने, सब तो पहला राग, सिरी राग है, अखीला राग, जैजावंती राग है इकत्ती परमुख राग ने, साड़ा एक बखरा एपिसोड, तुसी इस चैनल दाही सुनदे हूँ, देख दे हूँ, परम प्यारे वीर, इंदर जी सेंधी पठान कोट वाले, जेडे एकत्तीन धारत रागान गा के, उस राग दी जाती वारे, उस राग दी असुरा वारे, उस राग दी मुडली जानकारी बंदेने तो नू, फिर उस राग नू गा के, राग दी ठाट, अरोही, अवरोही गोंदेने, फिर उस राग दे विच उचारन कीता हुया शबद, उस इसे राग विच गा के सुनों देने तुसी इस समय समय ते अनाद मानोंगे इस एपिसोड दा नाम है रागांदा खजाना सत्वरी जी किरपाकर न इस ततकरे विच इस इंडेक्स दे विच राग गांदा वेरवा है केड़ा राग शिरीगुराण सायब जी दे किन्ने आंकतों शुरू हुंदा है दूसरा इंडेक्स दूसरा तत्करा है तत्करा शब्दां का उस विच शबद दी पहली पंगती लिख के दस्या हुंदा है कि आशबद इन्हें आंकदे उपर है उस इंडेक्स मतावक पहली बाणी दा नाम पहला सर लेख है जाप ति उस इंडेक्स देवेच उस तत्करेवेच जाप लेखके सजे पासे लिखिया है कि एपावन अंक एक देव पर अंकित है ओही जाप इतिगवर पर साथ तो बाद है इसनों सिख जागे तुदे अंदर सिरी जाप जी सहर भी कहन दे है सिरी मीन्स उत्म जी सत्कार नाल किया जादा है साहिब साथे मालक ने पावन गरवानी गुरु सहर दी जोत है इसलिए जापन सत्कार सहत सिरी जप जी सहर कहन दे है नितनेम दियां बाणियां मिच्च ये सब तो पहली बाणी है जाप नाम दी मानी में विच अठत्ती पदे ने दो शलोक ने अखीरला शलोक बिल्कुल मानी में अखीरते है शलोक पावन गुरु पाणी पिता माता तावत महत्व पहला शलोक जाप लिखन तो बाद दो पंक्तियां दा शलोक है इस लोक गुरु अरजन देप सहब जी महाराजी ने भी सुखमी सहब जीरी बानी में विच अंकित कीता है उथे उचारन कर देयां आद साच जुगाद साच है पे साच लिखिया पबेनु से हारी होसी पे साच उथे भी पब्बेणू से हारी इत्थी पब्बेणू भी हारी है पंक्तियान ने आ दे साच जुगादे साच है पी साच नानक होसी पी साच ओ भाहिरोजिदी शक्ती जस नल प्यार भुनोना है वह वाहिग्र जिदी शक्ती जैसे नल प्यार ने बहुण है वह आदे सच वेरी बिगिनिंग जिदो कुछ भी नहीं सी उस मेले ये वाहिग्र जिदी जोच सी सेंस वाले एक अंदाजा जालोंदे ने कि कदी बिग बैंग होया होएगा बहुत बड़ा तमाका होया होएगा मैं इसलिए शब्द परते हैं अंदाजा लोंदे होनगे क्योंकि उठ देखिया कैसे ने नियाक होगा ही रोदो को है ही निसी देखेगा कि इसलिए अस्टिमीटेड है अंदाजा है फिर केंदेने उस तमाके तो बाद चार कफेरे गैसा फैल घिया होनगी अंदाजा है मैं फिर दोहरा देया मैं इसलिए अंदाजा शब्द बरते हैं क्योंकि उस विले कोई निसी दी ने देखे आख हो आई गरूँ क्यांदे एक तमाका होया होएगा उस विचो गैसा निकलिया होन गिया उस विचो जीब बनने शुरू होन गिया आक हो आई ग्रू ते इदा कहलो कि ओ जो अंदाजा है कि बिग बैंग होया होएगा उस तो भी पहला ये जोट सी आक हो आई ग्रू जीब बने जीब पैदा होए फिर मनुख पैदा होया होएगा आक हो आई ग्रू कि में कदो कोछ नहीं पता आक हो आई ग्रू पर कोई मनुख ते पैदा होया होएगा फिर गेंटी मिन्ती शुरू होई होएगी उ है जुगाद उस गेंटी मिन्ती दे शुरू आत विच भी ही शक्ती आदे साच, जोगा आदे साच, है पी साच हुन भी उस विले भी ए साच सुरूप शक्ति वाहिवर जिदी सी नानक होसी पी साच रहें दी दुनिया तक ए शक्ति रहेगी हुन एस मूल मंतर विच आए हुए गुणान बखरे तरीके नल समझना है ताके ए जाप नाम दी जड़ी बानी है इस विच्चों समझ पवेगी गुर्मत की है अखो बाहिरो गुर्मत समझ आगी ते गुर्मत पर चार की हुदाए इस दी भी समझ आजाएगी जेड़े गुण दसे गैसी वाहिरो जी दे पिछले अपिसोड विच आप जी ने सुने साथ है तुसी में तु मुल मंतर दापाठ कर दे हूँ इस विच्च जेड़े चार गुण सत्गरु जी ने लिखे ले और लिखन दा अंधाज वड़ा कमाल दा है पंजाबी विच गुर्मखी विच किसे शबद अर्थ उल्ट करने हूँ तर उदे अगे नेर लेख देवो ननेनू सहारी रारा नेर उदे अर्थ उल्ट हो जान देने दूसरा तरीका उसने अगे एडा ला देओ उदे आर्थ पल्ट जान देने चार गुण वाहिगरु जी दे इस तरीके न लिखे गए ने शब्द है पाओ पाओ उन्दा डारा वाहिगरु जी न कोई डार नहीं है उते दिखन दा तरीका नेर पाओ शब्द वैर वाहिगरु जी दा गौन नेर वैर शब्द काल समा सरकम्स्टांसज सिचुएशन्स हालात स्थितिया प्रस्थितिया वाहिगरु जी दा गौन है अकाल इस्तुरहत शब्द जुनी जनम मरन वाहिगरु जी दा गौन है अजुनी इनना चार शब्दां दे विच चार गौना दे विच बड़ी कमाल दी के रमज है साथे अंदर जो वाहिगरु जी दे जोत है प्यारे वो यह जीवन उतना चेरी चादर या जितना चेरो जोत है यह जोत निर्पव है निर्वेर है अकाल है अजुनी है इस जोत नो असी आत्मा कह देंदे हैं इस जोत नो असी जमीर कह देंदे हैं कॉंशियस कह देंदे हैं पर अमें कॉंशियस कहलो जमीर कहलो आत्मा कहलो वाहिगरु जी जोत कहलो पर अंदर पहो भी है निर्वेर भी है अकाल भी है अजुनी भी है खो वाहिगरु इस शक्ति दे विच्चों इस जोत दे विच्चों ही एक होर शक्ति ने जनम ले है जिड़ा मान है फर्क इतना ही है जोत सरीर दे अंदर ही रह दी है मान त्यान बन के बाहर भी जान दा आख हो आई ग्रूँ जोत दा आवणा जावणा नहीं है मान दा आवणा ते जावणा है मान पामे जोत दा इस रूप है ए मान पामे आत्मा दे विच्चों ही निकले होया है पर मान निर्पाव नहीं आख हो आई ग्रूँ पेनी कमजोरी दुजी कमजोरी मान निरवैर नहीं है वैर भिरोध विच जिवन दाख हुआ है गुरू दिखना ए चार जिड़े गुण ने मान दिया चार कमजोरिया नल जुड़े ने इस विच्चोई ते समझ पबेग गुर्मत वाला जीवन की उंदाख हुआ है गुरू सच्चारा जीवन की उंदाए हुआ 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 लेंदाए, समें दासर कबूल लेंदाए इगल हो रियाद रखने जदो ही ए चार्च फेरे वर्ते हुए किसे हालात दा परभाव कबूल दाए एडे सभावदे विच जनम मरन हुंदाया खोवाई गुरू मान जूनिया विच्छा है तुसी सिरी सुख में से गिदी बानी पढ़ दे हूँ उस विच एक मान दी जूनि लिखी हुई है उन्हों त्यानल कदी पढ़ना जिस मान दे कोल राज पाग होवे सुख सहूलत होवे दुनिया में फैसल्टी लगजरी होवे पर उस मान दे अंदर हंकार होवे अख हुआ है गिरू तब ओमान इन्सान नहीं हुदा पाँ में दुनिया उन्हों राजा केंदी है मंत्री केंदी है मुख मंत्री परदान मंत्री केंदी है ये ते बादशा है ते राजा है जा ते हुकम चलदा है पर सुखनी से विदी बानी अंदर सत्ग्रु कहने ओ मान इनसान भी नहीं है ति फिर ओ है की पंक्ती पड़के देखो जिसके अंतर राज अवेमान सु नर्क पाती अहाँ ओ नर्क विच्प्या होया आखो वाहिग्रु अगला शब्द त्यानल पढ़ना जिसके अंतर राज अवेमान सु नर्क पाती होवत सुवान होवत हो गया है शिरी गुर्बानी नू त्यानल पढ़ना आयो होई शब्दा नू त्यानल बाच दे रहना गुर्बानी अंदर होवत शब्द भी आया है गुर्बानी अंदर होवत शब्द भी आया है होवत शब्द फ्यूचर टैंस है फ्यूचर नल पविखना सबंदत है होवेगा होवत शब्द पास्ट परफेक्ट कॉंटीनियू रूप दे विच उंदा है वर्त चुक्के समेद विच ए मान कुत्ता बढ़ गया खोवा है गिरूचर ए मान नर्क विच पैगिया है जिस मान दे कोल राज पाग होंदेया होदा हंकार है खोवा है गिरूचर ते मान जुनिया विच है मान दे अंदर जनम मरन दा प्यारे हो कोई दुखी है ते ए मान दे अंदर ले जनम मरन दे विच निकले होए दुखां करके दुखी है मन कुत्ते दी जुन्नी बिच भी जान्दा है उदो निदा सभव कुत्ते वर्गा कोडा रुखा हुन्दा है खोवाई गरू मन कां दी जुन्नी बिच भी जान्दा है उदो मन कां मंगू रुखा बोल्दा है काम अंगुए दी खुराक मेली हुंदी एक हो वाहिगरू मन बखवख जुनियां बिच जानदा है उय जा सुभाव मन्दा बन जानदा एक हो वाहिगरू इमन दे जनम्मर्ण नू निवारना है मन मिच इंसानियत ही रहे एक हो वाहिगरू मन वाहिगरू दे गुणा वाला सच्यारा जीवन हीज्यों में ये गुर्मत ने सिखोना है इगल और याद रखनी विकारां दे रसां बिच है मन गुणा नू छड़ जानदा है सभाव दे बिच गुणा दी मौत हो जानदी है विकारां दे जनम हो जानदा है जिदो वाहर वाहर उन्ना विकारां दा स्वाद मानेंगा एग आदत पक जानदी है जिड़े विकारं ने उनू गुर्मत विच गुर्बानी विच कूर के है विकारां दे जिड़े आदत है उनू कूर दी पाल के है कूर दी दिवार है, Wheel of Illusion है इसलिए पावन गुर्बानी नियासारियां से ख्यामा ने कमाल दी बात है जब जी सर्द पाथा सी रजाना कर दे हैं आय होए ना चार शबदान निरपाओ, निरवैर, अकाल, अजुनी, इन्वेस तरीके नल समझ के दिखना अगली जेडी पहली पौडी आएगी उस विच पहली पंक्ती दे विच ए मान निरपाओ क्यों नियां दस्या जाएगा मन निरवैर के उनियां दूसरी पंक्ती विच दस्या जाएगा मन अकाल के उनियां समेदा परवाव क्यों क्यों कुबूलदा तीसरी पंक्ती विच दस्या जाएगा मन अजुनी के हमी बनदा ए जुनिया मिच के उपे जनदा है अंदर बिकारां दा जनम ते गुना दी मौत के कर लेंदा है ए मन पशुवा बर्गा सुभाव के बना लेंदा है ए मन जानवरा बर्गा सुभाव के बना लेंदा है मनुखदा मनुखदे न वर्तों बे भार पश्वा वर्गा के बन जानदा है ये चोथी पंक्ती विच दसे आ गया खोवा है गिरो फिर स्वाल कीता गया किब सच्यारा हुई है किब कूडा तुटा पाल विचारांगे अगले एपिसोड विच इनना ही चार गुणानू सुने निया चार पोडियां मिच कबर कीता गया है इनना ही चार गुणानू मने निया चारा पदयां मिच कबर कीता गया है इनना ही चारा गुणानू कुदृत कबन कहां विचार वाले चार पदयां मिच कबर कीता गया है इना ही चार गुणा नू तर्म खांड, ज्यान खांड, सर्म खांड, कर्म खांड के है ए मान्दिया चार कमजोरियान नू बदलना, स्टेप वाई स्टेप अपने सुभावन सच्यारा बनोना इसनू ही एत राह पत पवडियां के है इस सुभाव बदलता जावे, स्टेप वाई स्टेप वदले, इसे न चार खंड के है इस चार खंड मन दे सुभाव दे चार हिसे बदल लवे, ति फिर इन चार फिर साच खंड बसाय दरंकार करकर विख है नदर निहाल फिर सच्चार पंड साच खंड बे जवना सिख जाएगा और बात्या नखने दे जनम दे गुणा दी मौत विच्व निकल देने मुलुख दा मन जिदो विकारां वाले पश्वन वाले सुभाव बे चंड आए जानवरां वाले सुभाव बे चंड आए उस विच्व निकल देने आखो वाहिग्रू वाहिग्रू जिदे नाल प्यार बन जावे वाहिग्रू जिदे गुणा नाल प्यार बन जावे ए मन दा सुभाव स्टेप वाई स्टेप पे चार कमजोरियां बदल जान इन चाबगर्ण रांग भी के हाखो वाहिग्रू चार गुणा वाला रांगो सत्गुरु जिदा एक पावन शब्द है उसमें मुखवाक दे रूबे चसे बहुत वारी सुन दे है मन हाली, किरसानी करनी, सरम पाणी तन खेत फिर जिते जिकर आएगा पांस विस्थार सैत विचारांगे उस विच खेती दी उधारन देती गई उस विच वापार दी उधारन दिती गई उस विच हटी दी उधारन दिती गई उस विच नोकरी दी उधारन दिती गई चार उधारना दे के सत्गुरु जी ने इनना चारां गुणा नोथे कबर कीता है ति उस विच शब्दाया चड़ाया चवगण वाना सिख निर चार गुणा वाला रंग चड़ जावे सिख निर पाव होवे सिख निर वैर होवे आखो आई ग्रू वैर वरोद विट ज्यावना सिख दा सुभाव नहीं आखो आई ग्रू वैर वरोद विट ज्यावन वाले सिख कदीशों पानी पौन दे आखो वाई ग्रों सिख समें दे हलातां दे प्रभावतों उपर जयोंदा है वो अपना एक प्रिंसिपल लेके जयोंदा है सिख दी जिन्दगी जयोंदे कुछ प्रिंसिपल्स ने जेडे कुर बानी चो सिख दा है सिख दा जिन्दगी जयोंदे विच कुछ निजम ने जिन्व गुर्मत दे निजम क्या है जिन्व सिख रहतों मर्यादा भी क्या है सिख दा जीवन पर उपकार दे मर्यादा विच जयोंदा है दूसरा ने जयोंदा है सिख दा जीवन दे सिख दे करम एक खुली किताब बागुंदेने दुनिया उस वारे कोई शंका करे दुनिया नो ओदे वारे कोई पलेखा होगे जा कोई सिख वारे पलेखा पौणदी कोशिश करे ता सिख दा जीवन ते सिख दे कर्म ही सपस्टी करन होंदेने अख वाहिरू सिख दा तार्गेट है कि मैं वाहिरू जीदिया ने नजरा विच परवान होना है मेरा जीवन ताम परवान होएगा जिवन सत्यारा होएगा खोवाए गरू सिख दा लक्ष है उन्ले अपनी मन नो नेरपाऊ बनाँ होना है सिख ने अपने मन निरवायर बनाओना है सिख ने अपने मन समें हलाता दे पर भावतों मुकत हलात जो जे मर्जी होन सिख ने सिखी वाला जीवन ही जीवनाया खोवाई कि दुनिया दे हलात जेतने मर्जी बद्री जान सिख ने गुर्मत वाला ही जीवन जीवनाया सिख ने अपने मन दे अंदर जनम मरंग नहीं पैदा होन देना ये सखोन गे सत्गुरु जी फिर सिख दा जीवन कैसा होना चाहिद है उदा नाम है जाप अप आप ये पावन गुर्बानी दी विचार नरंतर कर दे रहांगे तुसी नरंतर अपने टेलिविजन रही इंटरनेट में मादिम रही साड़ी वेबसाइट www.gurugyan.tv रही लगा ता नरंतर देखने रहोंगे शिरी गुरंट सेवजी दी पावन गुर्बानी दी लड़ी वार ये शब्द विचार एक अर्थां समेथ सहज पाथ है तुसी हमेशा कापी पैन लेके बैठना है जो चंग्या लगे नोट्स मना लेने ने तुसी अपने अपने रिस्तेदारां नो फोन करके दसना है SMS करने ने, E-Mails करनिया ने करवेठे हैं, हर वेले, चोविक अंटे, पावन गुर्बानी देश दांत, साड़े तक पहुंचन एक निमाना जा यतन उमीद है, तो अनुचंगा लगया होईगा अगले एपिसोड विच अप हम विचार करांगे जप जी सहव जी दे पहले पदे दी जिस विच सत्गुरु जी किरपा करनगे ए मन चार गुणा दा रांग के में चाड़े ते वाहिग्रु जी दिया नजरा मिच के में परवान होवे सत्गुरु किरपा करन सारय नुच्च्यारा जीवन प्रापत होवे तो अड़े सारय में करांगे गुर्मत, खुशियां, प्यार, एकता, इत्फाक बने पुल चुक दिखे मा, फते दिसान करके सिसाने के नुआजना जी वाहिग्रु जी का खाल सा, वाहिग्रु जी की फते झाल सारय मेर्मत, कि खते जी की वाहिए, तो शी जी कاتल eुट जी की वाहिए, नी की सारय मेधाना fåकें advice, 5 सारीवल में भी फThe झाल सारय में कहते हैं सिस झाल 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 झाल